हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुजीत। तो देखिए, हम लोगों ने पढ़ लिया था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव तक, ट्वेंटी सिक्स आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स में हमें क्या पढ़ना है, यहाँ पे लिखा क्या रखा है कि हाफ आपको क्लॉकवाइज रोटेशन करना है। तो क्लॉकवाइज आपका इस साइड होता है और एंटी क्लॉकवाइज इस साइड होता है, ठीक है। तो देखिए हाफ करना है यानी कि आधा का आधा करना है, तो इसका आधा मतलब ये उल्टा होगा, और देखिए ये उल्टा है ही नहीं, पहला गलत, ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा क्योंकि देखिए ऊपर है और क्लॉकवाइज में ऐसे जाके ये नीचे आ जाएगा, ठीक, यानी कि ये वाला फिगर बनेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D. Question number twenty seven, अब देखिए यहाँ पे क्या है, वेन डायग्राम से बनाना, तो जो फ्लावर्स होते हैं, ठीक है ना, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। कैसे? देखिए प्लांट, प्लांट के अंदर क्या आते हैं, फ्लावर्स आते हैं, फ्लावर के अंदर क्या आते हैं, पीटल्स आते हैं, ठीक, तो इसका आंसर हो जाएगा B. Twenty eight number, twenty eight number question जो है, देखिए इसका जो आंसर बनेगा ना, ये देखिए ये एक एक शिफ्ट ऊपर हो जा रहा है, ठीक है, और यहाँ पे अगला वर्ड आ जा रहा है, तो यहाँ पे देखिए ये डॉलर ऊपर जाएगा ऐसे, और ये एरो यहाँ पे जाएगा, ठीक है, और ये जो आपका फिगर है डार्क कलर वाला, ये अभी सिंपल में होगा ऐसे, ठीक, और यहाँ ई की जगह पे क्या आ जाएगा, अगला लेटर एफ आ जाएगा, ठीक है, और ये इसका उल्टा हो जाएगा, ठीक, मतलब कि यहाँ पे डार्क हो जाएगा और यहाँ पे खाली रहेगा। तो कौन सा फिगर ऐसा बनेगा, ऑप्शन नंबर ए ऐसा बनेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, option number A. Question number twenty nine, यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, थर्टी टू टू ज़ा कितना होता है, सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर टू ज़ा वन ट्वेंटी एट, तो टू ज़ीरो फोर एट का टू टाइम्स हम कर देंगे तो कितना आ जाएगा, आठ दूना सोलह के छः, हासिल एक, चार दूना आठ एक नौ, दो शून्य शून्य और दो दूना चार, चार सौ छियानवे, चालीस छियानवे, ऑप्शन नंबर डी। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी, देखिए Mohit is taller than Rohit, तो देखिए ऐसे लिखेंगे हम, मोहित बड़ा है किससे, रोहित से, ठीक, बट शॉर्टर देन संजय, समय तो समय से छोटा है तो समय इससे भी बड़ा हो जाएगा, ठीक। Rohit is shorter than Anil, Rohit जो है वो अनिल से शॉर्टर है, तो यानी कि यहाँ पे अनिल हो जाएगा, बट टॉलर देन रघु, लेकिन रघु से बड़ा है, ठीक है, तो रघु से बड़ा है तो यहाँ पे भी लिखेंगे रघु, रघु और छोटा हो जाएगा, ठीक, क्यों, क्योंकि ये रोहित से भी बड़ा है, कौन, और क्वेश्चन ये पूछ रहा है सबसे शॉर्टेस्ट कौन, सबसे शॉर्टेस्ट आपका कौन है, रघु, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Raghu. Question number thirty one, यहाँ पे कौन सा है जिसमें क्वेश्चन ये पूछा है कि वन एक लाइन ऑफ सिमेट्री है, तो एक लाइन ऑफ सिमेट्री आपकी किसमें है, पहले इस फिगर में है और इस फिगर में है, ठीक है ना, इन दोनों में लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं बनेगी, ठीक है, ठीक है। अच्छा देखिए इसमें बनेगा क्यों नहीं, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऐसे निकल के आया हुआ है, ठीक है ना, ठीक है ना, ये देखिए यहाँ पे तो ये गड़बड़ है, तो यहाँ पे लाइन ऑफ सिमेट्री सिर्फ दो बनेगा, पी और क्यू में, ठीक है ना, पी और क्यू में, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Question number thirty two, how many different pairs of one pencil and one box form from the group of three pencil and five box. तो देखिए अगर एक पेंसिल एक बॉक्स का आप डिफरेंट ग्रुप बनाएंगे तो फाइव बॉक्स और तीन पेंसिल का कितना ग्रुप बनेगा, five into three, five three से कितना हो जाएगा फिफ्टीन, ठीक है, fifteen group, option number A. अगला क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है कि साइंस वर्ड से इसमें से कौन सा नहीं बनाया जाएगा। तो देखिए सैंड नहीं बनाया जाएगा, क्यों, क्योंकि देखिए इसमें ए है ही नहीं, तो ए कभी आएगा ही नहीं, ठीक है, डी भी नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सैंड लेटर साइंस वर्ड से नहीं बनाया जा सकता। अब यहाँ पे आएंगे कितने स्ट्रेट लाइन है, इसको काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह बारह, ठीक है, कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या, हम्म, देखिए फिर से काउंट करते हैं, ठीक है, देखिए एक दो तीन और ये हो गया चार, ठीक है, चार के बाद ये देखिए यहाँ पे पाँच, ठीक है, ये हो आपका हो जाएगा छः, फिर यहाँ पे एक सात, ये आठ, ये नौ, ये दस, ये ग्यारह, ये बारह और ये तेरह, तो कितना हो जाएगा तेरह, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है how many line of symmetry, तो इतनी किसमें लाइन ऑफ सिमेट्री होंगी, एक दो तीन और चार, चार लाइन ऑफ सिमेट्री इसमें बनेगी, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D four. Thirty six number, यहाँ पे देखिए टी ई एन ओ से कितने लेटर्स आपके बनाए जाते हैं, एक बार देखिए, एक तो पहला बनेगा N O T E note, ठीक है, और एक बनेगा tone, T O N E tone, ठीक, तो इसका आंसर जो option number D none of these, दो ही बनेंगे बस। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या है कि क्वेश्चन ये कह रहा है कि element eight to the left seventeenth element to the, देखिए जब लेफ्ट लेफ्ट दो बार आ जाए, ठीक है, तो कितना है, पहली बार कितना लिखा है एट, तो आप यहाँ पे एक बार आठ और दूसरी बार कितना लिख रखा है सेवनटीन, सेवनटीन। जब लेफ्ट लेफ्ट दोनों साइड से हो, क्वेश्चन भी पूछा हो क्या कि लेफ्ट हैंड से कौन सा नंबर पड़ेगा, तो सेवनटीन में से एट माइनस कर दीजिए, कितना आ जाएगा नाइन। अब लेफ्ट से आप नाइन नंबर गिन लीजिए, one two three four five six seven eight nine, percentage है, यही आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए अब थर्टी एट नंबर पे आते हैं। लूडो मीन्स रैकेट होता है, रैकेट का मतलब फुटबॉल होता है, फुटबॉल का मतलब शटल होता है, शटल का मतलब बैट होता है, बैट का मतलब कैरम होता है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है क्रिकेट किससे खेलते हैं, क्रिकेट आप बैट से खेलते हैं और बैट को क्या कहा गया है शटल, तो इसका आंसर हो जाएगा shuttle, option number D. Thirty nine number missing number निकालना है, कैसे निकालेंगे, देखिए फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, सेवन फाइव ज़ा, इधर देखिए फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी में सेवन का मल्टीप्लाई टू हंड्रेड टेन, तो इसका आंसर हो जाएगा two hundred ten, option number B. ये भी देख लीजिए सिक्स फोर ज़ा।
ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, ऐसे देखिए देखिए फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स का कितना होता है वन ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन ये कह रहा है कि ये जो आपका ट्रायंगल है ना, ये गर्ल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, और जो आपका सर्किल है ये आपका कोच को रिप्रेजेंट कर रहा है, और जो आपका ये रेक्टेंगल है ये आपका प्लेयर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो क्वेश्चन ने पूछा है कि the boys who played players और चेक, तो प्लेयर्स और कोच, तो प्लेयर्स और कोच सर्किल और इसमें होना चाहिए, दोनों होना चाहिए और लड़के होना चाहिए, ठीक है। लड़की से कोई मतलब नहीं है तो ट्रायंगल से मतलब नहीं, तो दोनों में क्या आ रहा है, सिर्फ टी आ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा टी, ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे देखिए मिरर इमेज पे प्लेस करेंगे तो कौन सा फिगर बनेगा, तो ये बनेगा आपका ऑप्शन नंबर, ये बनेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। अगला ये पैटर्न आपको फिल करना है, कैसे कौन सा पैटर्न बनेगा यहाँ पे, तो ये बनेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। देखिए ये वाला पैटर्न यहाँ पे बना है तो ये वाला पैटर्न यहाँ पे बनेगा, ठीक है, तो ये बनेगा option number B. Question number forty three, यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा इस्टेब्लिश है आपका, कौन सा आएगा यहाँ पे फिगर में। तो देखिए ये जो सर्किल है ये इस तरीके से चेंज हो रहा है, तो देखिए पहला तो ये गलत हो जाएगा, ये होगा ही नहीं, क्योंकि अगला फिगर जो आएगा वो ऐसा आएगा, ठीक है, तो ये तो होगा नहीं, इन तीनों में से होगा। अब इन तीनों में से कौन सा होगा ये जानना है। देखिए ये इस बार कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है ना, यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ पे, यहाँ पे भी, यहाँ भी, यहाँ भी, ठीक है। अब देखिए ये पहला वाला गलत हो जाएगा, क्यों, क्योंकि ये जो छोटा वाला सर्किल है ये देखिए टेढ़ा लिखा हुआ है, तो पहला गलत। अब सी और डी में से बताना आपको कौन सा होगा, तो देखिए सी और डी में से क्या होगा, देखिए ये जो गोला है ना, गोले का बार बार ये रोटेशन चेंज हो रहा है, एक बार ऊपर काला एक बार नीचे काला, तो यहाँ पे इस बार ऊपर नीचे काला था तो ऊपर काला होगा, तो इसका आंसर बनेगा option number D. Question number forty four, यहाँ पे देखिए ट्वेंटी फोर में फोर का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा नाइन्टी सिक्स, और इलेवन नाइन सा नाइन्टी नाइन, तो थ्री में किसका मल्टीप्लाई करेंगे एट्टी सेवन आ जाए, तो थ्री से डिवाइड कर दीजिए किसको, एट्टी सेवन को, तो थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पे कितना आ जाएगा टू, और यहाँ पे सेवन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी नाइन, इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ट्वेंटी नाइन। चलिए अब यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव पे। देखिए आपको एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ये देखिए ये सब मैंने कर लिया, लेकिन आप इसको कर करेंगे, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे P H R A S E बनेगा, ठीक है ना, फ्रेज बनेगा, तो फ्रेज एक मीनिंगफुल वर्ड है, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे डिफरेंट कौन सा है, तो देखिए फोर्टी सिक्स में पाँच और तीन आठ होता है, चार चार आठ होता है, तीन तीन छः दो आठ होता है, लेकिन आठ और एक नौ होता है, तो सबसे डिफरेंट क्या है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना।
Question forty seven, Ravi and Amit are good playing piano, guitar and violin. तो देखिए रवि जो है वो और अमित ये लोग पियानो भी बजा लेते हैं, गिटार भी बजाते हैं, वायलिन भी बजा लेते हैं। और कुणाल और गौरव क्या है, ये फ्लूट बजाते हैं, ठीक है। उसके बाद गौरव और सचिन पियानो बजाते हैं, ठीक है, ठीक। Sachin and Kunal are good in playing guitar, ठीक है। अमित है Sachin good player of flute, तो अमित और सचिन क्या बजाते हैं, फ्लूट बजाते हैं। तो देखिए इसमें क्या है कि रवि सब कुछ, इसमें क्वेश्चन पूछा है कि जो सब सारे इंस्ट्रूमेंट बजा लेता है। तो देखिए कैसे, देखिए अमित जो है ना वो फ्लूट भी बजा लेता है, ठीक। अमित जो है वो पियानो भी बजा लेता है, गिटार भी बजा लेता है, वायलिन बजा लेता है, और इसी तीनों की बात की गई थी। तो अमित जो है वो सब कुछ बजा लेता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अमित, ठीक है, ठीक है ना। क्योंकि देखिए जो रवि है, रवि यहाँ पे फ्लूट नहीं बजा पाता, तो इसलिए इसका कम हो गया, ठीक, इसलिए आंसर रवि नहीं होगा। अब देखिए क्वेश्चन ये वाला कैसे लिखा हो गया है, फ्यूल का उल्टा लिख दिया गया है। पहले क्या लिखा गया है, पहले एल ई यू एफ, तो इसका क्या होगा, L O R T E P, L O R T E P, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सिक्सटी सेवन टू ज़ा कितना होता है, वन थर्टी फोर, और वन थर्टी फोर टू ज़ा कितना होता है, टू सिक्सटी एट, और टू सिक्सटी एट टू ज़ा कितना होता है, फाइव हंड्रेड थर्टी सिक्स, तो इसका आंसर बनेगा five hundred thirty six, option number C. Question number fifty, अब यहाँ पे आपको बताना है, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ट्वेंटी वन स्टूडेंट है, ट्वेंटी वन स्टूडेंट है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि दीपक जो है मिडिल में है, तो दीपक अगर मिडिल में होगा तो इसके साइड में भी दस बच्चे होंगे और इसके साइड में भी दस बच्चे होंगे, और इसका पोजीशन क्या होगा, ग्यारह ही, ताकि लेफ्ट से भी ये ग्यारह पड़े और राइट से भी ये ग्यारह पड़े, तो इसका आंसर हो जाएगा इलेवेंथ। यही क्वेश्चन में पूछा गया था, ठीक है, कि लेफ्ट और राइट दोनों एंड से सेम हो तो ये आपका होगा इलेवेंथ पोजीशन। तो दोस्त यहाँ पे वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।